हमारे चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें और नए अपडेट्स सबसे पहले।
नमस्कार आदाब, इस वक्त मैं मौजूद हूँ जनपद जौनपुर के ग्रामसभा डमरुआ में। आपको बता दूँ, लगातार उत्तर प्रदेश की सरकार और केंद्र की सरकार शौचालय के ऊपर लाखों करोड़ों रुपया खर्चा कर रही है। एक तरफ ये आपको जो शौचालय दिखा रहे हैं, ये सामुदायिक शौचालय है, इसकी स्थिति बड़ी ख़राब है। यहाँ के जो पूर्व प्रधान थे उन्होंने बताया कि यहाँ पर बहुत से लोग हैं जो नुकसान कर देते हैं। और यहाँ एक ग्रामीण है, मैं इनसे पूछूंगा कि बताइए शौचालय चालू है कि बंद है? क्या नाम है आपका?
शिव कुमार पाल।
ये बताइए शौचालय चालू है कि बंद है?
नहीं, चालू नहीं है, बंद है।
चालू नहीं, बंद है। ये बताइए अगर चालू होता तो कितना लाभ होता?
बहुत लाभ होता है, सब लोग रोड पे बाथरूम करते हैं और उसके बाद हमारे गांव वाले क्या बोलते हैं, रोड पे मत हगो, पब्लिक कहाँ जाए, बाथरूम चालू होता बाथरूम करते हैं, इसी के लिए यहाँ परेशानी है।
अच्छा ये बताइए, ये बात आपने प्रधान को, जो वर्तमान प्रधान है, जो पूर्व प्रधान है, उनको आपने बताया था?
मैं प्रधान से बोलने लगा, प्रधान बोले चालू होगा चालू होगा, नहीं चालू हुआ है। और इसका टाकी भी उड़ गया था, हवा आया।
हाँ।
और उसके बाद इसका सब चोरी हो गया, इधर क्या क्या चोरी हो गया, सब प्रधान ने ताला मार के रखे थे।
अच्छा, चोरी भी हो गया था।
हाँ।
और टाकी भी उड़ गया हवा के, टाकी बाधा उधा नहीं था क्या?
उसमें उसमें पानी नहीं था ना, उड़ गया।
अच्छा, पानी नहीं था, लेकिन वो सपोर्ट तो बनाना चाहिए उसके लिए।
अब प्रधान की गलती है, जो काम करने उनका गलती है, उसको सपोर्ट करना चाहिए, सपोर्ट नहीं किए।
अच्छा, ये शौचालय कितना महीना हो गया, कितना साल हो गया बने?
ये शौचालय एक साल हो गया लगभग।
एक साल के ऊपर हो गया, लेकिन अभी तक चालू नहीं है।
नहीं चालू है।
और स्थिति बड़ी ख़राब है शौचालय की, टूटा फूटा सब पड़ा हुआ बाहर से, इसमें टाइल्स का भी काम थोड़ा बहुत हो रहा है।
इसलिए कि यहाँ पर ईटा उटा बालू सब इधर उधर हो गया है।
हम्म।
अब इसको तो काम कराना चाहिए ना प्रधान को।
जो टाकी है पीछे पानी भरा हुआ है, वो भी तो आया कभी न कभी गिर जाएगा।
अब तो गिरने जब उसमें काम नहीं होगा तो गिर जाएगा ही।
अच्छा, ये शौचालय जब से मैं फिर से आपसे पूछा हूँ, जब से बना है शौचालय चालू है कि नहीं?
अभी नहीं चालू हुआ है।
अभी नहीं चालू है, लेकिन यहाँ के समूह के जो अध्यक्ष हैं वो कभी आए हैं यहाँ पर?
नहीं चालू हुआ है। यहाँ पर आते देखने के लिए, अब उसको ताला मारे हैं, वो उसका देखभाल करते हैं।
मतलब शौचालय बना है खाली नाम का, चालू नहीं है।
हाँ, चालू नहीं है।
चालू नहीं, इसका मतलब यहाँ की जो महिलाएं हैं सब रोड पे ही जाती हैं।
रोड पे जाती है, उसके बाद यहाँ से आते हैं आदमी लोग बोलते हैं यहाँ कचरा मत करो, बाथरूम बना उसको चालू करो। इसके लिए कार्रवाई तो प्रधान की करना चाहिए। प्रधान क्यों नहीं कर रहा है?
अच्छा,
प्रधान से मैं दो तीन बार बोला हूँ, प्रधान नहीं सुना है।
क्या कहते हैं प्रधान जी?
प्रधान बोलते हैं काम होगा।
यह जो तस्वीर आप देख रहे हैं, इस वक्त मैं डमरुआ में हूँ और मैं आपको बताऊँ, यहाँ के जो सेक्रेटरी हैं उनके लापरवाही वजह से आज यह शौचालय लाखों रुपए का आज भंगार बना पड़ा हुआ है। जो पूर्व प्रधान थे उस समय के वही सेक्रेटरी हैं, वर्तमान प्रधान के साथ भी वही सेक्रेटरी हैं। ये प्रधान की गलती नहीं है, पूरा गलती है सेक्रेटरी महोदय का, जो इस शौचालय को भंगार बना के रख दिए हैं। बताइए, उत्तर प्रदेश सरकार और केंद्र सरकार लाखों रुपए खर्चा कर रही है किसके लिए?
जनता के हित के लिए। आज जनता रोड पे टॉयलेट कर रही है, भाई साहब ने बताया, और लोग कहते हैं रोड पे क्यों टॉयलेट करिए। अब बताइए कहाँ करने जाएंगे जब ये नहीं बना रहेगा। खाली ये तो नाम का शौचालय है, लेकिन चलता उलता नहीं है। ऐसे ही हमारे न्यूज़ चैनल को आप देखते रहे AZAD VIP NEWS को। जनपद जौनपुर। जय हिंद, जय भारत।